आजकी पेस्वारता में आप सभी का भावतिय जंता पाटि की वर्षे मैं स्वागत करता हूँ सबसे पहले मैं हैद्राबाद जहर की जंता का रदय से धन्निवाद करना चाहता हूँ क्योंकि आज जीस प्रकार का स्वागत Хाइदाबाद के रोड पर मैंने दिखा है साइद ही मैंने तेलंगाना में, हाइदाबाद में अन्ने हिस्सों में भी इस प्रकार का स्वागत दिखा है जिस गर्म जोशी के साथ हिद्राबाद की जनता ने भारती जनता पार्टी के निताओं का स्वागत किया है और अपना समर्थन इस चुनाओं में मोदी जी के नेत्रूतों पर हमारे प्रदेश नेत्रूतों पर और भारती जनता पार्टी के लिए जिए जताया है इसलिए मैं हिद्राबाद की जन्ता का रदय से दन्यवाद करना चाहता हूँ पूरे रोड पर जहां पर भी गए एक इंच भी जगे खाली नहीं दिखाई पर दी थी और मुझे भरोसा है रोड सो को देखकर कि इस बार भारतिय जन्ता पार्टी सीट बढ़ाने के लिए संगठन बढ़ाने के लिए नहीं लड़ रही है इस बार चुनाव के बाद हिद्राबाद में मेयर भारतिय जन्ता पार्टी का होगा ए हिद्राबाद की जन्ता ने सपष्ट कर दिया है मित्रो हिजराबाद के अंदर 200 भर के IT हब बनने की सभी संभावनाय पड़ी हुई मगर IT हब कब बनता है जब इसके अनुरूप इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर बने और इंफ्रास्ट्रक्चर सहर का इंफ्रास्ट्रक्चर अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने का जिम्मा मिन्सिपल कॉर्पोरेशन का होता है हाला कि केंदर सरकार और राज्य सरकार की अनेक प्रकार की ग्रांटे मिलती है मगर इसका implementation एस सहर के शासन के हाथ में municipal corporation के हाथ में होता है और मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है कि जीस प्रकार का corporation यहाँ TRS और मदलिस के नित्रूतों में चला है वो हैदराबाद को IT hub बनने के लिए विश्वका IT hub बनने के सबसे बड़ा रूडा है अभी ही बारीस में पानी बर गया लगबग साथ लाख लोगों के घर में परिसान हो गए पानी बर गया छे साल से strong water की एक भी line इसका silting नहीं हटाया गया नालो का silting नहीं हटाया गया पानी नहीं भरेगा तो क्या होगा मदलीस साथिदार है मदलीस के इसारों पर अवेट कंस्ट्रक्शन चलते हैं एपीस्मेंट होता है इसके कारण पानी की निकासी के मार्ग के अंदर अवेट कंस्ट्रक्शन जो हुए है उसने भी पानी बढ़ने में जमाव होने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है मैं हैदराबाद की जनता को विश्वात दिलाना चाहता हूँ कि एक बाराब भारती जनता पार्टी को यहां मौका दीजिए हम सारे इलिकल कंस्ट्रक्शन जो पानी की निकास के मार्ग में है उसको हटा कर कभी भी हैदराबाद के अंदर पानी भरे ऐसी स्थिती नहीं लेने दिए मैं आज इप्रेसवार्दा में ये भी पूछना चाहता हूँ कि जब पानी भर गया तब स्रिबान केसीयर कहा थे उनके निवास के सामने की कॉलोनियों में भी पानी भरा हम भी मेडिया को ध्यानन से देखते हैं कही पर भी मुख्यमंत्रि है ना कोई दोरा किया ना क्रप्रेशन की बैठक की ना विधायकों के साथ घुनते दिखे ना स्थानी expand के साथ घुनते दिखे जब हैदराबाद की जनता इतनी बड़ी मुसीवत में थी, तब मुख्यमंट्री कहा थे, OEC कहा थे, हैदराबाद की जनता के मन में ये बहुत बड़ा सवाल है जूच का जवाब उनको देना पड़े गया मित्रो हम वादा करते हैं कि घूड गवर्नन्स को हम हैदराबाद के अंदर जमिन पर उतारेंगे और हैदराबाद को विश्व का IT हब बनाने की दिशा में सभी अनुरूप कदम उठाए जाएंगे और ये भारती जनता पार्टी का वादा है मोदी जी जो कहते हैं वो करते हैं हम जो कहते हैं वो होता है चाहे 2014 का हमारा गोशना पत्र हो या 2019 का गोशना पत्र हो हमने सारे वादों पर अमल किया है मैं हिद्राबाद की जनता को पांच साल पहले एक घोशना पंतर टी आरेस ने भी दिया था जिसको प्रचिन आसिरवाद मदलिश के भी थे मैं कुछ सवाल यहां पर छोड़ कर जाना चाहता हूँ कल वाटिंग है मेरी आसा है सामको केसी आर जी इसके जवाब दे एक तो आपने सौर दिन की योजना का वादा किया था इसका हिसाब किताब हरिद्राबाद की जनता मांगती है क्या हुआ सौदीन छोड़िये सब पांस साल पुरे हो गए उसमें से कुछ भी करा हो तो हैदराबाद की जनता के सामने रखी एक सिटीजन चार्टर आप देने वाले थे उसका क्या हुआ सिटीजन चार्टर छोड़िये इसका पहला पुरुष्ट भी तयार नहीं हुआ है और रोजमर्रा के काम के लिए गटर की सफाई के लिए रोड की सफाई के लिए रोड की स्टीट लाइट के लिए हैदराबाद की जनता धक्के खा रही है 32,000 से ज़्यादा नल कलेक्शन गरीब बस्तियों में देने थे हमने इसाब किताब लगाया हमारे कारेकरताओं ने 20-30 से ज़्यादा आप नहीं दे पाए हो कब दोगे वादा तो 5 साल का था गरीबों के लिए एक लाग घर बनाने थे 1100 से ज़्यादा नहीं बना पाए जबकि मोदीजी ने एक लाग पैंतीस जार गरीबों के घर के लिए तिलंगाना को पैसा मुहया करा है मगर आप इंप्लिमेंट नहीं कर पाते हो आपके फामा उससे बाहर निकल कर सची वाले में आओगे तब ही तो सायद कभी इंप्लिमेंटेंशन होगा भूसी नदी के साथ साथ 42 किलोमीटर का 6 लेन रोर बनाना था मेरा सभी मीडिया वालों को निवेदन है कि आपकी व्यान जरा भूसी नदी के किनारे किनारे गुमा कर वो छेलेन का रोड हैदराबाद की जनता को एक बार दिखा दीजिये जराद हैदराबाद की जनता स्रिमान आपसे पूत्ती है कि वादो का क्या हुआ पंद्रा डंप याड बनाने थे एक डंप याड का बोड़ भी तो दिखा दीजिये कहां गए वो पंद्रा डंप याड चार प्रिक्षा गुरु रविंद्र भारती की तर्च पर आप बनाने वाले थे क्या हुआ दस अजार करोड की एक योजना लेकर आये थे आप कहां गए दस अजार करोड कब खर्च किया मिन्सपल कॉर्परेशन के बजेट का योग भी बना ले तो इतना नहीं होता है एक हुसेन सागर को स्वच्छ तालाब बनाने का एक स्वच्छ स्पोर्ट बनाने का टूरिस्पोर्ट बनाने का वादा किया था मैं अभी अभी हुसेन सागर के पास से आये हूँ, आप हरोज जाते हैं, मैं इसके बारे में कोई और टिपनी नहीं करना चाता। गांदी और उस्मानिया अस्पिटल की तर्च पर चार नए अस्पताल बनाने दें, हमें तो दिखाई नहीं दिये। मोदी जी ने इम्स में मेडिकल कॉलेट दिया, मद्दुरों की जो अस्पताल है इसमें भी मेडिकल कॉलेट दिया और अस्पतालों को कम्पलीट करने का काम मोदी जी ने किया। प्रेशाब भो तो छोड़िये, आपने कुछ नहीं किया, मोदी जी ने एक आईश्यमान भारत योदना लाए हैं, जिसमें हैदराबाद के अर्बन गरीब के लिए 5 लाख रुपिय की पूरी हेल्थ का खर्चा भारत सरकार उठाने वाली हैं, आपने पोलिटिकल रिजन से, म महरोम रखा है, आज हैदराबाद में कोई भी गरीब बिमार पड़ता है, तो उसको 5 लाख रुपिय की दवाई नहीं मिलती, अप्रस्यन नहीं करा पाता, अपने बुड़े माबाप का, अपने छोटे बच्चे का इलाद नहीं करा पाता, क्या भिगाड़ा हैं इन लोगो मोदी जी की पॉपिलारीटी तो वैसे ही केसियार साब होने वाली हैं, भारते जन्ता पार्टी की सरकार ने हैं, हैदराबार और तिलंगाना के लिए काफी कुछ किया हैं, हैदराबाद मेट्रो प्रकल्प, 16,000 करोर की लागत से, जिसको 30 किलोमेटर लंबा बनाया, इसका उत्तातन प्रदानमंत्री जी ने भी किया, प्रतिश्टित सेक्शनिक संस्थानों की स्विक्रूती की चार बनाये हैं, बायो डायाँवर्सेटी रिसर्च सेंटर हैदराबाद, सेंटर फोर इनोवेशन फोर डिफेंस एक्सलेंस हैदराबाद ऐसे चार बनाये हैं, 40,800 करो के विकास के लिए अमरुत मिशन लाया ग्रेटर हिद्राबाद नगर निगम में तीन परंटीस करोड मुले के दो पार्क विक्सित किये गए जी जी एच एमसी की लिए क्रेडिट रिटिंग की पुड़ी करने के लिए हमने इनिसिटिव लिया सबसे बड़ी बाद हिद्राबाद सहर के घरीबों के लिए हैं अभी अभी कोरोना काल के बाद मोदी जी पीम स्ट्रीट वेंडर योजना लेकर आए हैं इस पीम स्ट्रीट वेंडर योजना घरीब रेडी वालों के लिए हैं और मुझे कहते हुए आनन्द होता है कि सबसे ज मिला है 3 तीन लाक लोगों को PM स्ट्रीट वेंडर योदना के तहट लॉन देने का काम किया गया और सबसे ज़्यादा किसी बड़े सहर में दिया गया है तो हैदराबाद को दिया गया है 30,000 से ज़्यादा PM स्ट्रीट वेंडर के लॉन दिए गए लगबग और 12 किलोमेटर लंबी रेल पर ही उदना मैट्रों की लागू हो रही है इसके अलावे हैद्राबाद के लिए पहले पास्पोर्ट की बहुत बड़ी दिक्कत थी अब फूरी व्योस्ता को प्रोपेस्नलाइज कर दिया गया है और सारा काम टेक्नोलोजी बेज करकर एक अध्यतन पास्पोर्ट ओफीस यहाँ पर बनाने का काम किया है और इसके साथ साथ हैद्राबाद के अंदर ए आईटी का बड़ा हव है देज भर के विवाओं के लिए मोदी जी ने धेर सारे योजनाए और धेर सारे प्लेटफॉर्म उपलब्द कराए है इसका परिनाम है कि दुनिया भर में आर्थिक संकत है मगर FDI inflow सबसे ज़्यादा भारत में है FII in pro भी नवंबर में रेकोर्ड जगे पे पहुँचा है आईटी सेक्टर का इन्वेस्टमेंट जो हो रहा है इसका सबसे बड़ा फाइदा हैद्राबाद को हो रहा है हमने देखा है कि हैद्राबाद में भारत की योजना और प्रदानवंत्री जी के सबसे संपर्क से कई बड़ी-बड़ी कमपनिया आकरसी थोकर यहाँ पर अपना इन्वेस्टमेंट किया है और मेकिन इंडिया की चमक भी हैद्राबाद के अंदर बड़ी है मोदी जी ने एक बहुत बड़ा रिफॉर्म किया है अपना केवल वर्क प्रम होम इसकी जगह वर्क फ्रम एनिवेर के यह रास्ता खुला है और इसका सबसे बड़ा पाइदा है इद्राबाद के युवाओं को होने वाला है जो आईटी प्रोफेशनल है उनको होने वाला है यह मिनी भारत है भारत भरके युवाओं यहां आते हैं इनको वर्क पर होम की साथ साथ वर्क फ्रम एनिवेर यह योजना का सबसे बड़ा पाइदा अगर किसी एक सहर को किसी एक सहर के युवाओं को होना है तो वो हिद्राबाद को होना है स्टार्ट अप के लिए भी बहुत ध्यान दियागा है धेर सारी प्रायोटी में डिटेल में जाना नहीं चाथा मगर स्टार्ट अप को मोदी जी ने खुद एक थ्रस्ट देखर एक नए उद्यम्यों के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफर्म के तैयार किया है इसका भी सबसे बड़ा फाइदा हिद्राबाद को होने वाला है स्टार्ट अप के लिए व्यापार में आसानी हो इसके लिए एक नए बिजनेस फैंडी एको सिस्टिम तैयार करकर बहुत तेजी से इस पर आगे पड़े है इस आप डूइंग बिजनेस के अंदर भारत ने गलोबल रेंकिंग में बहुत बड़ी जंप लगाई है और इसके साथ साथ इनोवेशन इंडेक्स में भी हमारी रेंकिंग बहुत बहुत बहतर हुई है मित्रो यह सब के कारण है जो मीनी भारत है मीनी इंदिया है इसके युवा प्रोफेस्नल्स को बहुत उनके लिए एक शितीज बहुत बड़ी खुली है मित्रो मैं अंत में इतना ही कहना चाहता हूं कि मेरे साथ हमारे प्रदेश का नित्रू तो बैठा है मैं आपको हैद्राबाद की जनता को भरोसा दिलाने चाहता हूं कि हम हिद्राबाद को नवाब निजाम कल्चर से मुक्त होकर एक मिने इंडिया बने ऐसा सहर बनाने की दीशा में आगे बढ़ेंगे निजाम कल्चर को त्यार कर एक आधूनिक सहर बने इस प्रकार का हम हिद्राबाद को बनाएंगे यहाँ किसी का एपिस्मेंट नहीं होगा किसी के साथ अन्याय भी नहीं होगा इस प्रकार की नई कारिय सलस्कूति का विकास हम यहाँ पर करेंगे हम डाइनेश्टी से डेमोकरसी की और जाना चाहते हैं चाहे OASI साब की पार्टी हो चाहे TRS की पार्टी हो हमें तो बहुत सवाल करती है मगर मैं पूछना चाहता हूँ कि इतने बड़े तिलंगाना में आपके परिवार के अलावे आपको कोई नहीं मिलता है जी आपके बाद आपका परिवार ही क्यों आता रहता है और किसी में टैलेंट ही नहीं है हम डाइनेश्टी से डेमोक्रेसी की और देश के लोकतंत्र को ले जाना चाहते है हिद्राबार और तिलंगाना को ले जाते है व्रष्टाचार से पारदर्सिता की और ले जाना चाहते है व्रष्टाचार सारी सिमा ये लांग गया अपने अपने रहन सहन को देख लीजे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कीस प्रकार का व्रष्टाचार तिलंगाना की जनता ने सहन किया है तुरुष्टी करण से हम समविकास की और जाना चाहते हैं किसी का एपीसमें नहीं करेंगे सब को बरोबर मौके मिलेंगे और हैदराबाद की जनता का बहुत बड़ा हिस्सा जो अप्मानित महसूस करता है अपने आपको उनको हम भरोसा दिलाना चाहता है किसी की भी हिम्मत नहीं होगी आपको दोयम दर्जे के नागरिक बताने की इस प्रकार का समविकास का हम बातावन करें बाड से डूबे सहर को बाड मुक्त सहर बनाना चाहते हैं और मैं एक सवाल फिर से स्रिमान चंदरसिकर रावजी से पूछना चाहता हूँ ये मजलिस के साथ आप जो समझोता करते हो इसमें हमें कोई आपती नहीं है कोई आपती नहीं कर सकता है लोग तंतर में कोई भी व्यक्ति किसी के साथ भी जाता है मगर घुपते समझोता क्यों करते हो इतनी हिमत क्यों नहीं है कि मजलिस के साथ खुले आम सीट सेरिंग करकर लड़े एक कमरे के अंदर इलू इलू करकर आप सीटे बाढ़ते हो सारवजनी कुर्ण से पहिदाबाद की जनता के सामने अभी भी प्रचार में एक गंड़ा बाकी कह दिये कि हाँ हमारा मदलिस के साथ समझोता है क्यों हिमत नहीं है इसका जवाब के सीयार और मदलिस दोनों ने होना चाहिए और मित्रो मैं मानता हूँ कि आज सरदार पटेल के कारण ही यह हमारा तेलंगाना यहां से लेकर मराठावाडा तक और हिद्राबाद भारत के साथ चुड़ा हुआ है जिनों ने उसवक पाकिस्तान में जाने की मुहिम चलाई थी वो सभी संस्कूती से यह निजाम संस्कूती से हम मुग्त करकर एक विक्सीत सहर हिद्राबाद को देना चाहते हैं इसलिए मेरी यह हिद्राबाद की जनता से करबध निवेदन है कि एक मौका भारती जनता पार्टी को दिजिए हम हाईदराबाद को विश्व का IT हब बनने के लिए पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर की तयारी करेंगे और मोदी जी का असिरवाद है ही ही है तो हाईदराबाद अपने आप IT हब बनेगा इसको मुझे भरोसा है मेरी बाद समापत हुई आप एक-एक करकर सवाल पूछ सकते हैं यहां से कोई जो नाम बोलेंगे उसको करेंगे जलबाजी मत करिए सब सवालों के मैं जवाब दोगा